हेलो जी, क्या हाल है? Week-3 पे आ चुके हैं हम लोग। पहले अपने सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं, फिर बाकी बात करेंगे, ठीक है? हाँ जी, तो अपने क्वेश्चन नंबर 41 से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है search in a binary search tree. बहुत आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है you are given root of a binary search tree and an integer value. आपको एक ट्री दिया हुआ है और एक वैल्यू दी हुई है अलग से, integer value. Find the node in the BST that the node's value equals the val. आपको ऐसी नोड निकालनी है जिसकी वैल्यू आपको दी गई वैल्यू के इक्वल है। And return the sub tree rooted with that node, और वो रूट आपको रिटर्न कर देनी है बस, और कुछ नहीं करना। If such a node does not exist return null. अगर ऐसी कोई नोड एग्जिस्ट नहीं करती है तो नल रिटर्न कर देते हैं। मान लो नोड एग्जिस्ट ही नहीं करती है, मान लेते हैं नोड एग्जिस्ट ही नहीं करती है, सबसे पहली कंडीशन, तो if not root तो रिटर्न नल। पहले तो नल वाली कंडीशन सॉर्टेड है। अब binary search tree क्या होता है? Binary search tree का मतलब, binary search याद करो सबसे पहले। Binary search क्या होता था कि हम दो हिस्सों में search करते थे, हम मिड माइनस वन तक search करते थे या हम स्टार्ट को उठा के मिड पे ले आते थे और वहाँ से मिड से एंड तक को search करते थे। किसमें? एक array में। कौन सी array में? सॉर्टेड array में। क्यों? क्योंकि सॉर्टेड array में अगर मैं मेरे को कोई छोटी वैल्यू ढूंढनी है तो वो मिड से पहले ही मिलेगी, और बड़ी वैल्यू ढूंढनी है तो मिड के बाद ही मिलेगी। इतनी बात आपको अगर थोड़ी बहुत याद आ रही हो तो, नहीं याद आ रही तो कोई बात नहीं। Binary search tree बेसिकली क्या है कि आप अगर किसी भी नोड पे खड़े हो एक ट्री के, किसी भी नोड के, binary tree के, तो उसके राइट साइड में जितने भी लोग होंगे वो सारे के सारे उससे बड़े होंगे, उसके लेफ्ट साइड में जितने भी लोग होंगे वो सारे के सारे उससे छोटे होंगे। किसी भी नोड पे खड़े हो, किसी भी नोड पे। एग्जाम्पल के लिए मान लो आपके पास एक binary search tree है जिसका रूट है 15, ठीक है। इसके लेफ्ट में हमेशा इससे छोटा बंदा होगा तो 10 इससे छोटा है, लेफ्ट में प्लेस होगा। 20 इससे बड़ा है, इसके राइट में प्लेस होगा, ठीक है। अब मान लो इसमें मेरे को प्लेस करना है 12, तो 12 15 से तो छोटा है तो लेफ्ट सब ट्री में आएगा, और 10 से बड़ा है तो 10 के राइट में आएगा, ठीक है। मान लो अब इसमें मेरे को प्लेस करना है 2, 15 से छोटा है 10 पे आएगा, 10 से भी छोटा है तो 10 के लेफ्ट सब ट्री पे आएगा। मान लो अब इसमें मेरे को प्लेस करना है मे बी 18, तो 18 15 से बड़ा है तो इसके राइट सब ट्री में आएगा, 20 से छोटा है ना तो 20 के लेफ्ट सब ट्री में आ जाएगा।
ठीक है, थोड़ा थोड़ा आप लोग समझ रहे होंगे। मान लो मेरे को प्लेस करना है हंड्रेड, फिफ्टीन से बड़ा है, ट्वेंटी से बड़ा है, तो राइट सब ट्री में आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से जो ट्री बनता है उसको हम कहते हैं binary search tree. यानी कि किसी भी नोड पे खड़े हो, उसके लेफ्ट में देख लो सारे लोग उससे छोटे होंगे, उसके राइट में देख लो सारे लोग उससे बड़े होंगे। अब ये तो ट्री बनाने का तरीका था, हमको ट्री में ढूंढना है, यानी कि बना बनाया ट्री आया है। कुछ नहीं करना, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो देखते हैं, देखो ओके, तो सबसे पहली सिचुएशन, अगर रूट की जो वैल्यू है वो मेरी गिवन वैल्यू से छोटी है, यानी कि मैं बड़ी वैल्यू ढूँढने की कोशिश कर रहा हूँ, तो वो हमेशा रूट के राइट में होगी। तो मैं कह दूँगा रिटर्न कर दो search B S T root का राइट और वैल्यू। ठीक है, एल्स if जो मेरे रूट की वैल्यू है वो मेरे गिवन वैल्यू से बड़ी है, यानी कि मैं छोटी वैल्यू ढूँढने की कोशिश कर रहा हूं, तो मैं कहूंगा search B S T root का लेफ्ट वैल्यू। छोटी वैल्यू ढूँढने की कोशिश कर रहा हूं तो मैं लेफ्ट में जाऊंगा। ठीक है, अगर ये दोनों ही नहीं चले, ये दोनों ही नहीं चले तो क्या होगा? कुछ नहीं, रिटर्न रूट। क्यों? क्योंकि तीसरी कंडीशन क्या होगी, इक्वल की। देखो चार ही सिचुएशन तो हो सकती हैं, या तो है ही नहीं कुछ तो रिटर्न नल कर दो, या तो वैल्यू बड़ी है तो भैया राइट में चले जाओ, या फिर वैल्यू छोटी है तो भैया लेफ्ट में चले जाओ। अब क्या बचा, इक्वल है, इक्वल है तो रिटर्न रूट कर दो ना, खत्म हो गई बात। रन कर लेते हैं एक बारी, हो गया एक्सेप्ट, सबमिट कर लेते हैं एक बारी, हो गया सबमिट, बहुत ही बढ़िया। हाँ जी, तो I hope आपको सोल्यूशन अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर नहीं समझ आया तो एक बारी एडिटोरियल पढ़ लेना वेबसाइट पर जाकर और वीडियो दोबारा से देख लेना। कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो टेलीग्राम ग्रुप में डाउट्स पूछ लेना, टेंशन मत लेना, पढ़ाई करते रहना। ऑल्सो आप लोग ऑलमोस्ट हाफ वे इस चैलेंज में आ चुके हो, आपके कुछ ही दिन बचे हैं, बिल्कुल भी इस चैलेंज को स्किप मत करना, पूरा कंप्लीट करना, एकदम मोटिवेटेड रहना। बस कुछ दिन की और कहानी है, फिर हम एकदम DSA में प्रो हो जाएंगे। न्यू ईयर से पहले पहले हमको एकदम DSA परफेक्ट करके जाना है। नए साल में एंट्री करनी है रेजोल्यूशन के साथ कि हमको भाई प्लेसमेंट ग्रैब करनी ही करनी है, तो प्रिपरेशन अभी से होगी। ठीक है जी, ऑल द वेरी बेस्ट।